Class 5th Students आज हम व्यातरन सोपान में एक नया टॉपिक जिसका नाम है अनुशेद लेखन का ध्यान करेंगे आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि अनुशेद को किस प्रकार लिखा जाता है अनुशेद लिखन से पहले हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है और अनुशेद को कैसे लिखें तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अनुशेद लेखन से पहले हमें ये पता होना आवश्यक है कि अनुशेद होता गया है अपने विचारों को क्रमानुसार लिखना ही अनुशेद कहलाता है अपने यदि आपके मन में कोई विचार आते हैं और आप उनके बारे में अध्यान करके उनको क्रमानुसार लिखते हैं तो वही अनुशेद कहलाता है अब आती है बात कैसे लिखी है अनुशेद, मतलब अनुशेद लिखने से पहले हमें किन बातों को खटा करना है, कहां से जानकारी लेनी है, तो देखिए, जिस भी विशय पर आप लिखना चाते हैं, उसके बारे में आपको खूब सोचना है, खूब विचार करना है, जिस भ जानकारी आप अपने घर में किसी बड़े से ले सकते हैं, इंटरनेट की सहायता से ले सकते हैं, कहीं से भी उसकी जानकारी को खटा किजी, किसी पुस्सक की सहायता से ले सकते हैं, और जब आपने उस विवारे में किसम विचार कर लिया, उससे सम्मध्य जानकारी भी खट तो फिर उस विशय को इकटा करके अपनी बात को एकत्यत करकर लिख सकते हैं क्रमानुसार एक और बात अनुशेद लिखते वक्त हमें क्या रखनी है ध्यान? वह बाते हैं सबसे पहली बात कि हमेशा 15 से 20 वाक्य होने चाहिए अनुशेद में दूसरी बात अनुशेत की भाषा सरल और स्पस्ट होनी चाहिए वहीं तीसरी बात वाक्य छोटे हों और चौत्री बात वाक्य को बार बार दोहराया नहीं जाना चाहिए एक बात को एक से अधिक बार न कहा जाए तो हमें इन बातों का अगर हम ध्यान रखेंगे तो एक अच्छे और प्रभावशाली अनुशेत का निर्मान कर पाएंगे चलिए तो हम एक अनुशेत का अभ्यास करते हैं अनुशेत का नाम है जब मैंने पहली बार चाय बनाई जब मैंने पहली बार चाय बनाई यह अनुशेद है इसके उपर हमें अनुशेद का अधिन करते हैं एक दिन मैं विद्यालर से वापस आई तो देखा मा बुखार और सिर्दर से करा रही थी बिस्तर से उड़ भी नहीं पा रही थी मा की हाला देखकर लगा कि मुझे उनकी साहता गरनी चाहिए मुझे अभी तक रसोई घर में कुछ भी बनाने का अनुभब नहीं था मैंने मा से पूछा मा क्या आप चाय पीएंगी मान ने मेरी ओर देखा वे शाय सोच रही थी क्या मैं सचमुछ चाय बना पाऊंगी सबसे पहले मैंने बरतन में एक कप चाय डाला फिर गैस जलाकर बरतन को गैस पर लखा जब पानी उबलने लगा तो उसमें दो चमत चीनी, आधा चमत चाय की पत्ती और आधा कप दूट डाला चाय उबलने पर गैस बन कर दी, फिर छनी से चान कर कप में चाय डाली कप को ट्रे में रखकर मैं मा के पास गई मा को धीरे से जगाया और उनके हाथ में चाय का कप थमा दिया मा खुश भी थी और हैरान भी उन्होंने मुझे प्यार किया शाम को पिता जी के आते ही उन्होंने मेरे चाय बनाने के बारे में बताया पिता जी ने भी मेरी फिर थप थपाई मैं बहुत खुश थी तो आप नहीं जब मैंने पहली बार चाहे बनाई का अनुशेद का अध्यन करके आपने देखा होगा कि इसमें वाक्यों को कितने सरल और स्पस्ट रूप से दर्शाया गया है वाक्ये बहुत जादा बड़े पाक्यों में अपनी बात को कहने का प्रयास किया गया है और इसके साथ ही किसी भी बात को दोहराया नहीं गया है आप देखेंगे कोई भी बात एक से अधिक बार नहीं कही गयी है चली तो अब हम एक अनुशेद आपको ग्रहकारे के लिए देते हैं और वो आपको इसी प् परकार का होते हैं इस विशा पर आपको एक अनुशेद दिखने हैं तो आज की वीडियो के लिए इतना ही देहनेवान